नमस्कार दोस्तों भगवान श्री राम भक्त हनुमान जी की उपासना से व्यक्ति के जीवन के सभी कश्ट दुख मिठ जाते हैं। और शनिवार का दिन पूजन के लिए सर्वस्रेष्ट माना जाता है। यदि व्यक्ति को अपनी परेशानियों से निजात पाना हो, अपनी कोई मनोकामना पूर्ण करना हो, अपने को कोई सफलता प्राप्त करना हो, तो आज मैं आप लोगों को इन सब चीजों के लिए एक ऐ मंत्र 24 गंटों में इस चमतकारी मंत्र के जाब से आपको मिलेगी सफलता आपकी मनोकामना होगी पूरी, तो चलिए पहले जान लेते हैं कि वो मंत्र क्या है और उस मंत्र को किस तरह से पाट करना है, किस तरह से उसका विधान है, किस तरह से आपको उस मंत्र से उपासना कर ये भी मैं आपको बताऊंगी पर पहले मैं आपको बताती हूं कि वो मंत्र क्या है वो गुप्त हनुमान बीज मंत्र क्या है जिसके पाट से आपकी सरी मनुकामनाएं पूर्ण होगी जी हाँ दोस्तों ये एक एसा मंत्र है जिसका जाप करना है आपको जिसका पाट करना है आपको मन में ये जो मंत्र मैंने आपको बताया इसको आपको अब किस तरहे से पाट करना है ये मैं आपको बताती हूं ब्रह्म मोहरत में ब्रह्म मोहरत मतलब सवेरे 5 से 6 बजे का जो समय है उस समय आप अगर उठ सकते हैं जल्दी उठेंगे जल्दी इसका अगर पाट करेंगे तो इसका चमतकारी प्रभाव जल्दी दीखेगा इसलिए ब्रह्म मोहरत में उठकर स्नान करके अपके घर की जो भी पूजा इस्थली है जहाँ पर आप पूजन करते हैं या फिर जहाँ पर आपके भगवान विराजित हैं वहाँ पर आपको एक दीपक लगाना है वहाँ पर आप फिर दीपक लगाने के बाद में हाथ बैठ जाएं और मन ही मन में तीन बार इस मंत्र का आप चाप करें आप इस मंत्र को देख कर भी पढ़ सकते हैं अगर आपको यह याद नहीं होता है और अगर याद हो जाए तो आपको इसका सिर्फ तीन बार पाठ करना है सिर्फ तीन बार दिन पाठ करने से आपको चमतकारी प्रभाव दिखेगा साथ ही आपके जो सूर्योदय होगा वो बहुत ही चमतकारी होगा आपके लिए ये मंत्र गुप्त हनुमान बीज मंत्र राम से जाना जाता है जिसका चमतकारी प्रभाव सभी को देखने को मिला है कहा जाता है हनुमान जी जो है यही एक मात्र जीवित देवता हैं, मतलब धर्ती पर मौजूद हैं, तो दोस्तों ये इस मंत्र के पार्ट से आप भी अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं, अपनी सभी इच्छाओं को पूर्ण कर सकते हैं, उम्मिद करते हैं, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो आपको प मुष्कार!